आज के ब्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूंगी बच्चों की टिफ़िन रेसिपी और ये सिंपल सा pulao बनाने जा रही हूँ जो मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। cleaning के कुछ ऐसे टिप्स जो मैं खुद अपनाती हूँ और ये बहुत ही यूज़फुल आप कह लीजिए और बहुत ही कारगर टिप्स हैं। और plants की मैं अपनी केयर कैसे करती हूँ, ये मेरे indoor plants है, आप देख सकते हैं कितने शाइनी इसके पत्ते हो रहे हैं, किस तरीके से मैं करती हूँ। तो चैनल को प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिए। Hello everyone, welcome back another blog. I hope you doing well. और आज का ब्लॉग है वेडनेसडे का और ये मॉर्निंग से मैं स्टार्ट कर रही हूँ। और बच्चों का यहाँ मैं टिफ़िन बना रही हूँ। साढ़े छः बजे का समय हो गया है और मॉर्निंग के जितने भी काम होते हैं वो मैंने कर लिया है। ऊपर वाले फ्लोर में झाड़ू भी हो गई है और बस नीचे वाले फ्लोर का रह गया है। तो इसकी मुझे आज करनी है cleaning, डीप cleaning करनी है, क्योंकि देखिए festival हमारे आसपास हैं, अराउंड कॉर्नर हैं और diwali जैसा festival है, नवरात्र है, दशहरा है, करवा चौथ है, पूरा एक महीना हम लोगों का festival में जाने वाला है, तो बिल्कुल समय नहीं मिलेगा। इसलिए cleaning मैंने शुरू कर दी है मंडे से। जी हाँ, मंडे से मैंने cleaning शुरू कर दी। सबसे पहले मैंने अपनी छत को क्लीन किया, फिर मोमटी को क्लीन किया और उसके बाद बीच वाला फ्लोर जो फर्स्ट फ्लोर मेरा है उसे क्लीन करा और उसे क्लीन करने के बाद अब ये नीचे का फ्लोर रह गया है, किचन रह गया है, स्टोर रूम रह गया है, ये सब चीज़ें क्लीन करने को रह गई हैं। तो ये धीरे धीरे होती जाएंगी और जैसे होती जाएंगी तो फिर डेली ब्लॉग में आपके साथ मैं शेयर ज़रूर करूंगी। किचन बहुत बड़ा काम है क्लीन करना, तो उसे क्लीन करने में अच्छा खासा टाइम जाने वाला है, कम से कम तीन से चार दिन जाने वाले हैं आराम से, कहीं नहीं गए। तो यहाँ पे बस बच्चों का pulao बना रही हूँ मैं। Pulao की रेसिपी सिंपल सी है, कोई ख़ास रेसिपी नहीं है। काफ़ी दो तीन दिन से बच्चे मतलब पूड़ी पराठे ये सब ले जा रहे थे और तो आज छोटी वाली बेटी ने बनाया, बताया कि आज मटर pulao ले जाएंगी, क्योंकि मेरे यहाँ दो बच्चों की अलग-अलग डिमांड रहती है, तो अल्टरनेट एक की डिमांड पूरी होती है। तो छोटी वाली का मन था आज मटर pulao ले जाने का, तो वो मटर pulao ले जाएगी। मटर pulao को मैं धनिया की चटनी के साथ सर्व करूंगी और उनके टिफ़िन में भी पैक करूंगी और यही हम लोगों का ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा। तो फटाफट धनिया की चटनी भी सिंपल जो बनती है उसी तरीके के मैंने बनाया है। मटर pulao भी बन के तैयार हो गया है और उसे पैक करेंगे, बच्चों को करेंगे विदा और फिर उसके बाद लगते हैं अपने मिशन पे, क्योंकि बहुत बड़ा काम है सफाई।
जी हाँ, डेली रूटीन से हट के सफाई करने के लिए टाइम भी अच्छा खासा निकालना पड़ता है और आजकल मैं अपने से कंप्रोमाइज़ करके टाइम निकाल रही हूँ। फ़िलहाल यहाँ बच्चे जा रहे हैं स्कूल के लिए और बाय बोल रहे हैं। थोड़ा मैं गुस्सा हो गई थी आज क्योंकि इन्हें सुबह से मैं उठा रही थी कि जल्दी से उठ जाओ और मुझे यहाँ झाड़ू में मतलब कर लूँ, फिर उसके बाद मुझे नीचे के फ्लोर में लगना है। कोई नहीं उठा, मतलब बहुत ज़्यादा हो गया, परेशान कर दिया इन लोगों ने। तो थोड़ा गुस्सा भी ज़रूरी है इन लोगों को। फ़िलहाल बच्चे जा चुके हैं और ये देखिए मेरा देसी जुगाड़। जी हाँ, झाड़ू और पोछे मेरे इधर उधर रहते थे। पहले तो मैंने सोचा अमेज़ोन पे होल्डर देख रही थी जो झाड़ू वगैरह को होल्ड करने के लिए आता है, लेकिन वो बहुत महंगा था। तो फिर मैंने सोचा छोड़ो उसे, ये देसी जुगाड़ अपनाते हैं। तो ये इस तरीके से मैंने हैंग करके रखा हुआ है। अच्छा, ये जो मेरा मकान बना हुआ है, प्लॉट है, प्लॉट का ये पीछे का हिस्सा है, मकान का पीछे का हिस्सा है ओटीएस। इधर वेंटिलेशन के लिए दो जाले पड़े हुए हैं, जाल पड़े हुए, जाल बड़े-बड़े वो पड़े हुए हैं, जिनसे मकान में, पूरे मकान में अच्छा खासा वेंटिलेशन रहता है। और ये प्लॉट का जो एरिया था थोड़ा सा तिरछा था, जहाँ मैं खड़ी हूँ आप देख रहे हैं, ये चौड़ाई में तीन साढ़े तीन फीट है लगभग। और इसी का कंटिन्यू आप चले जाएंगे पीछे तो वो जगह करीब पौने दो फीट के आसपास की रह जाती। तो थोड़ा सा ये वाला एरिया देखिए थोड़ा सा मतलब चौड़ा कम है। तो यहाँ पर मैं बस ज़्यादा कोई सामान रहता नहीं है क्योंकि तिरछा था तो वास्तु के हिसाब से तिरछे पे मतलब नहीं कराया जाता तो उसे छोड़ दो, तो मैंने उसे वेंटिलेशन के हिसाब से छोड़ दिया था। यहाँ कोई ज़्यादा सामान भी नहीं रखा है, बस किचन में एक विंडो लगनी है तो उसकी कांच रखी है। ये जिनको मैंने मकान बनाने के लिए दिया था, जो कॉन्ट्रैक्टर थे, उन्हीं का काम है। अगर वो लगवाते हैं तो ठीक है, नहीं लगवाते तो फिर मुझे ही लगवाना पड़ेगा। और ये मैं आरओ का पानी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि आरओ का जो वेस्टेज पानी निकलता है ना, उसे मैं यूज़ कर लेती हूँ। उसे यूज़ करा है, उसमें फिनाइल वगैरह डाल के अच्छे से मैं धुलाई कर दूँगी। और अक्सर धुलाई वगैरह होती रहती है, लेकिन आज थोड़ा कुछ खास तरीके से धुलाई कर दूंगी जिससे अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे बस धुलाई मैंने कर दी है, वाइपर मार दूंगी। बहुत ज़्यादा यहाँ cleaning की ज़रूरत नहीं रहती है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत कर दूंगी तो अच्छे से साफ़ हो जाएगा। और फिर इसके बाद मैं चलूँगी रूम की तरफ, रूम क्लीन करूँगी। और पीछे से आज मैं शुरू कर रही हूँ, मतलब आज क्या मतलब एक cleaning का एक टिप होता है कि आप पीछे से आगे की तरफ आइए, तो वही कर रही हूँ। और ये रूम है मेरा, ये रूम है गेस्ट रूम आप इसे कह लीजिए। तो यहाँ पर पीछे से बेड को खिसकाना पॉसिबल नहीं होता है ना, तो थोड़ा सा ये वैक्यूम क्लीनर से मैं कूड़ा निकालने की कोशिश कर रही हूँ कि कितना भी करो थोड़ा डस्ट तो पीछे रह ही जाती है। तो हाँ, मैं आपसे कह रही थी कि किन tips का मैं यूज़ करती हूँ और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव tips हैं जिन्हें, जिनको यूज़ करके मैं अपनी cleaning करती हूँ।
तो सबसे पहले तो देखिए आप एक लिस्ट तैयार करिए। मैंने तो देखो नया मकान है, ज़्यादा कोई गंदा नहीं था, फिर भी मैंने एक हफ्ते का टाइम लिया क्योंकि हम लोगों को बहुत सारे ज़रूरी और भी काम होते हैं, उन्हें भी करना होता है और साथ में त्यौहार की सफाई भी हम लोगों को करनी होती है। तो सबसे पहले लिस्ट बनाइए। लिस्ट बनाने के बाद में ही अपनी देखो कैपेसिटी के हिसाब से सफाई करिए। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेके अपने आप को सारा दिन थका कर सफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे आप बीमार ही पड़ेंगे और कुछ होने वाला नहीं है और जो काम चल रहा है वो भी रुक जाएगा। तो इससे अच्छा है एक लिस्ट बनाइए। अगर आपका मकान ज़्यादा बड़ा है तो उस हिसाब से आप टाइम लीजिए और आराम से सफाई शुरू करिए और पहले से शुरू करिए ताकि आप festival तक बिल्कुल फ्री हो जाएं। तो इस तरीके की सफाई करना मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा होता है कि आराम आराम से सफाई करो। कुछ कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है और हम लेडीज़ों को अपने ही साथ कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। थोड़ा एक हफ्ते के लिए मैंने अपना वॉकिंग टाइम कम कर दिया, थोड़ा जो रेस्ट करती थी वो कम कर दिया, तो इस तरीके के से एक टाइम मैंने निकाल लिया। दूसरी टिप है कि अप टू डाउन, ऊपर से नीचे की। पहले आप अपने जाले वगैरह साफ करिए, जाले वगैरह साफ करें, पंखे साफ करिए। फॉल सीलिंग जो होती है ना, उनमें बहुत सारे मकड़ी के जाले बन जाते हैं, तो उन्हें साफ करना भी बहुत बड़ा काम हो जाता है। तो अप टू डाउन साफ करिए और इससे जो गंदगी होगी वो आपका पहले नीचे आएगी, जाले साफ हो जाएंगे, पंखे आपके साफ हो जाएंगे, तो वो उतना स्ट्रेस नहीं रहेगा क्योंकि फ्लोर तो साफ होते ही रहता है। इस तरीके से आप साफ करिए। दूसरा है इन टू आउट साफ करिए। थर्ड टिप ये है कि इन टू आउट साफ करिए, अंदर से बाहर की तरफ आइए, क्योंकि ये भी बहुत इफेक्टिव tips है कि आप अंदर से बाहर की तरफ आइए, सॉरी हाँ अंदर से बाहर की तरफ आइए। इससे भी आपका ये रहेगा, कुछ एरिया जैसे हम लोगों के होते हैं ना कम यूज़ में आते हैं, जैसे पीछे ओटीएस है उतना यूज़ में नहीं आता है, और अगर यूज़ में भी आता है तो वहाँ तक गंदगी जो, जो होती है, धूल मिट्टी होती है, पहले हमारे बाहरी हिस्सों में आएगी मकान के, फिर वो अंदर जाएगी। तो पहले अंदर के हिस्से को साफ करिए, फिर उसके बाद धीरे धीरे बाहर आइए और उन रूम को पहले चुनिए जो कम गंदे होते हैं, जैसे आपका गेस्ट रूम हो गया, आपका मोमटी का एरिया हो गया, आपका स्टोर रूम हो गया। इन रूम को आप करिए, ये आपके दिवाली तक ऐसे ही बने रहेंगे, ज़्यादा गंदे नहीं होंगे, आपको दोबारा उनमें हाथ नहीं मारना पड़ेगा। फिर मुश्किल से रह जाता है बाहर का एरिया, क्योंकि एक महीने का टाइम है, बाहर का एरिया भी गंदा हो जाएगा। तो बाहर का एरिया त्योहार जैसे ही आपका पास में आए, फटाफट बाहर झाड़ू वगैरह और धुलाई वगैरह कर दीजिए, बाहर का एरिया भी बिल्कुल चमचमा जाएगा।
और मैंने आपसे कहा था ना स्टार्टिंग में आपको plants की टिप्स भी मैं बताऊंगी कि किस तरीके से मेरे plants बिल्कुल शाइनी और चमकदार बने रहते हैं। उनके लिए एक खास टिप ये है कि आप जब भी दाल चावल बनाए ना, उनका पानी यूज़ करिए। सच में बता रही हूँ, मैंने भी ये किसी से सुना था और मैंने यूज़ किया तो सच में मेरे plants बहुत हरे भरे हो गए, बिल्कुल पत्ती बिल्कुल चमकदार हो गई और बहुत हरे भरे हो गए। आप समझिए कि आप देख सकते हैं कि कितना इसमें शाइन है मेरे plants में। तो मेरी सारी cleaning हो गई, झाड़ू हो गई, बस पोछा रह गया है। उससे पहले मैं अपने plants को सही से केयर कर लूँगी, फिर उसके बाद मैं अपनी मॉपिंग करूँगी। तो यही कुछ टिप्स हैं। देखो त्योहार सबके घर में आते हैं, मनाना सबको है, करेंगे सभी इंजॉय, तो क्यों ना हम लोग पहले से अपनी प्रिपरेशन करें, पहले से साफ सफाई करें, ताकि जब तक festival आए तब तक हम लोग भी फ्री हो जाएं और हम लोग भी festival को अच्छे से एंजॉय करें, अच्छे से सेलिब्रेट करें। क्योंकि कहीं ना कहीं हम ही लोगों को सारा दिन काम में बिजी रहते हैं, फिर थक हार के हम ही लोगों के पास टाइम नहीं रहता है और इतना थक के चूर हो जाते हैं कि फिर हम लोग festival नहीं सही से एंजॉय कर पाते हैं। पहले मैं भी ऐसा करती थी, लेकिन अब मैं पहले से ही सारी काम कर लेती हूँ ताकि नवरात्र तक मैं आराम से फ्री हो जाऊं, क्योंकि नवरात्र में मेरा फास्ट रहता है, फिर फास्टिंग के दौरान उतना काम नहीं होता है, फिर उसके बाद आपका दशहरा आ जाता है, करवा चौथ आ जाती है। इस तरीके से काम करने से बहुत जल्दी आसानी से काम हो जाते हैं। सो यही मेरा आज का ब्लॉग रहा। इसमें से कोई सी भी टिप आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए till then take care, bye bye, thanks for watching.